आज से शुरू हो रहा है बर्बादी वाला वैलेंटाइन डे वीक। इस वैलेंटाइन डे वीक के खुमार में लोग ये भी भूल गए कि वैलेंटाइन डे वीक ही नहीं, कुछ और भी शुरू हो रहा है, जो कि बहुत ज़रूरी है इस देश के भविष्य के लिए। और ये ध्यान रखना सबकी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि ये बहुत ही गलत तरीके से फैल रहा है और जो कि गलत प्रभाव भी डाल सकता है। नमस्कार हिंदुस्तान, स्वागत है आपका मेरे चैनल नन्हे जो में मैं हूँ नंदिनी। जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत। आज से वैलेंटाइन डे वीक शुरू हो गया है। इसके खुमार में लोग ऐसे पगलाए हैं, पता नहीं यही है सब कुछ, पूरी दुनिया इसी एक हफ़्ते के अंदर जिएगी, उसके बाद शायद ख़त्म हो जाएगी, इसी तरह की सोच है। खैर जो लोग ज़िंदगी में कुछ कर चुके हैं, जिनके पास कुछ नहीं है करने के लिए, पहले तो किसी को नहीं करना चाहिए, अगर वो कर भी लेते हैं तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिन्हें इस बर्बादी वाले वीक का फ़र्क पड़ता है वो है हमारे देश के बच्चे, हमारे देश के टीनेजर, जिनके कंधों पे देश का भविष्य टिका है, उनका भविष्य टिका है, पूरी उनके घर की उम्मीदें टिकी हैं, उनका पूरा भविष्य टिका हुआ है। अगर वो इसके खुआर में बह जाते हैं तो फिर अफसोस भी होता है, चिंता का विषय भी है, और जिस पे कि सतर्क होना ज़रूरी है। इस यहाँ पे कम से कम माँ को यहाँ पे सतर्क होना ज़रूरी है, क्योंकि टीनेज एक ऐसी उम्र होती है जो बच्चे सही और गलत को नहीं पहचान पाते, और गलत और बुराई, गलत रास्ते बुराई ये बहुत जल्दी प्रभावित करती है। अच्छाई के लिए आपको सर फोड़ना पड़ेगा, सर पीटना पड़ेगा, तब जाके थोड़ा सा किसी की भेजे में घुसेगी, उसके बावजूद भी वो इस्तेमाल में हो पाएगी या नहीं हो पाएगी उसका पता नहीं चलता। इसलिए मैंने कहा नहीं, ये ये वैलेंटाइन वीक नहीं, ये बर्बादी वाला वीक है। अफसोस तब होता है कि जब छोटे छोटे बच्चे भी गुलाब लेके, चॉकलेट लेके भाग रहे होते हैं। ये चीज़ें समझनी पड़ेगी, खासकर लड़कियों को और लड़कों, दोनों लड़कियां हो या लड़के हों, लेकिन लड़कियां मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि उनके उनके आ, उनकी ज़िंदगी पे इसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। और ये ज़िम्मेदारी किसकी बनेगी आज के बाद? वैलेंटाइन डे वीक है, ये तो सभी को पता है, सब कह रहे हैं, हर जगह आ रहा है, हर सोशल नेटवर्किंग साइट पे यही आ रहा है। पर आज के बाद ये मंथ पढ़ाई का है, बोर्ड एग्जाम सर पे हैं, होम एग्जाम उसके बाद आते हैं, और यही महीने होते हैं जो पढ़ाई के होते हैं हमारे यहाँ। बाहर क्या होता है हमें उतना नहीं पता।
ये बताने की ज़िम्मेदारी किसकी बनेगी? क्या पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी नहीं बनती है? टीन एज एक ऐसी एज होती है जहाँ पे पेरेंट्स को बच्चों के साथ बहुत ही एक दोस्ताना माहौल बना के रहना पड़ता है, ताकि बच्चे गलत ना जाएँ। बच्चे गलत जाते हैं तो ज़ाहिर सी बात है परिवार पे उसका असर पड़ता है। सबसे पहले अगर बच्चे सारे यही करके परिवार फिर भी देश के भविष्य जिसे हम कहते हैं, वो बर्बादी की राह चल पड़ते हैं। मैं टीनेज के लिहाज से इसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं मानूँगी। हो सकता है बाहर वालों का त्यौहार है, वहाँ ये इस चीज़ को स्वाभाविकता से लेते हैं वो, और वो वो लोग बैलेंस बनाना भी जानते हैं, लेकिन हमारे देश में हाल ही के सालों में इसका खुमार ऐसा चढ़ा है कि जो मुझे लगता है कि सिर्फ़ और सिर्फ़ बर्बादी के रास्ते ही ले जाता है। अगर आप इस देश के अंदर वैलेंटाइन डे जैसी बनाने जैसी चीज़ों को आ, को महत्व देते हो, इसकी इजाज़त देते हो, तो ये पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी बनती है कि अपने बच्चे की ज़िम्मेदारी वो पकड़े। क्योंकि हम हम सरकार को नहीं कह सकते, हम किसी नेता को नहीं कह सकते, कानून को नहीं कह सकते, लेकिन ये पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो बच्चों को एक सही राह दिखाए, अपनी तरफ़ से पेरेंट्स होने की ज़िम्मेदारी निभाए, क्योंकि ये रास्ते बच्चों के लिए बहुत ही गलत है। हम देख रहे हैं छोटे छोटे बच्चे जिन्हें पता भी नहीं है ये चीज़ें होती क्या है, वो एक दूसरे के साथ लिपटे पड़े रहते हैं, जबकि बहुत गलत होता है। उनको ये तक नहीं पता हमारे देश के संस्कार क्या होते हैं, हम बड़ों की इज़्ज़त करते हैं, हम बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करते हैं, और एक प्यार करने की एक सही उम्र क्या है। जो जो लोग अपना एक जगह पे पहुँच गए हैं, जो बिल्कुल सेटल हो चुके हैं, वो कुछ भी करें, हालाँकि गलत तो किसी को नहीं करना चाहिए। अगर एक बार के लिए जो बच्चे सेटल हो चुके हैं अपनी लाइफ में, वो एक बार के लिए कर ले कर लें, समझ में आता है, लेकिन टीन एज पे इसका बहुत ही गलत असर पड़ता है। इसलिए मैं कहना चाहूँगी पेरेंट्स को कि इस तरह की चीज़ों में बच्चों को, बच्चे ना पड़े। बच्चों को बताना चाहिए कि तुम्हें, तुम्हारा भविष्य तुम्हारे हाथ में है, इसकी दशा ठीक करो तो दिशा अपने आप ठीक होगी, इसकी दशा, इसकी दिशा ठीक करोगे तो दशा अपने आप ठीक होगी, एक दूसरे के पूरक है ये दिशा और दिशा ये तुम्हारे हाथ में है। मैं कहना चाहूँगी टीनेज जितने भी बच्चे हैं उन्हें इन सब चीज़ों से आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। अपने साथ धोखा मत करो, अपने पेरेंट्स के साथ धोखा मत करो, अपने भविष्य के साथ खिलवाड़ मत करो। इन सब चीज़ों में पड़ के इसके लिए बहुत उम्र पड़ी है, तब जब आप लोगों को सही और गलत की समझ हो जाएगी। क्योंकि हमारे देश के अंदर अभी ये उन्हें सिर्फ़ यही पता है कि ये सब इसके, इन सब चीज़ों का मतलब सिर्फ़ प्यार होता है, सिर्फ़ गलत होता है। बाहर वालों का ये त्यौहार है, उन्हें शायद अच्छे से समझ में आता होगा, वो शायद इसलिए इन चीज़ों से बच भी जाते होंगे। और आ, हो सकता है वहाँ ये वहाँ इस चीज़ को इतना गलत भी नहीं माना जाता। लेकिन हमारे देश में तो एक बच्चे के ऊपर घर की उम्मीदों से लेकर पूरे देश तक की उम्मीदें हैं। बच्चे तो पहले किसी देश के नहीं बिगड़ने चाहिए, लेकिन हमारे देश में जिस तरह से चल पड़ा है चलन, ये चिंता का विषय है, खासकर टीनेज के लिए। और लड़कियों को खासकर समझ, संभल के रहने की यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी बनती है कि ये वक्त पढ़ाई का है, उस पर कंसंट्रेट करो, अपने फ्यूचर पे ध्यान दो, अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। फालतू की बातों पे ध्यान देने के बजाय ये आज के ये वैलेंटाइन डे नहीं, स्टडी वीक चल रहा है। जनवरी से नए साल से जहाँ से शुरुआत हो जाती है एग्ज़ाम का खुमार, जो बच्चे पढ़ने वाले थे वो पढ़ाई पे ध्यान देते हैं और जो बच्चे बोर्ड एग्ज़ाम क्लियर करने वो अपने भविष्य की तरफ़ देखते हैं कि कौन सा एग्ज़ाम देना है, कौन सा फॉर्म फॉर्म भरना है, इन सब चीज़ों की तरफ़ वो बच्चे ध्यान देते हैं। और ये ज़िम्मेदारी बनती है माओ के माओ के खासकर टीनेज, क्योंकि एक ऐसी उम्र होती है, एक ऐसा दिमाग उनका रहता है कि जल्दी से उन पर गलत चीज़ें प्रभावित करती है। गलत चीज़ तो अच्छों अच्छों को भी प्रभावित करती है, बुराई जल्दी अपना असर करती है, लेकिन ये उम्र ही ऐसी होती है कि हम इसको जिस तरह का शेप देना चाहें उस तरह से आ, वो बन सकता है। लेकिन अब एक बात ये, ये भी है कि चलो बच्चे बहुत कुछ ना करें, कोई ये कह रहे कौन से इन्होंने तीर मारना है, तीर ना मारे, कम से कम गलत रास्ते ना जाए बच्चे। हम ये नहीं कह रहे कि सारे बड़े पदों पे चला जाए, कम से कम बच्चे एक सही लाइन पे रहना चाहिए। वो जहाँ पे भी रहें एक सही लाइन पे, इज़्ज़त की लाइन पे रहने चाहिए। जितना उनका दिमाग होगा, जितना वो पढ़ाई कर पाएँगे, लेकिन एक सही रास्ते पे रहेंगे, एक इज़्ज़त के रास्ते पे रहेंगे। वैलेंटाइन डे डी वीक ये सोशल डेटिंग साइट से बच्चों को दूर कर देना चाहिए और रील जैसी चीज़ों में या वीडियोज़ में बच्चों को कम से कम जब पढ़ाई एग्ज़ाम के टाइम आते हैं तब बच्चों को इन चीज़ों से बिल्कुल दूर कर देना चाहिए। ज़िम्मेदारी पेरेंट्स की बनती है। और ये क्योंकि मैं भी माँ हूँ, दूसरे भी माँ बाप हैं और इसमें किसी को बुरा लगने वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। और ये वैलेंटाइन डे वीक मुझे लगता है ये बर्बादी वाला ही वीक है, इसलिए बच्चों को ध्यान रखना, बच्चों पे, खासकर टीनेज के बच्चों पे, ये पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी बनती है। नमस्कार। मेरे विचारों से अगर सहमत हो तो लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आने वाली वीडियोज़ की जानकारी के लिए घंटी आइकन प्रेस कर लीजिएगा।